जई गोव मतामित्रो आज हम देशी गाय के गोबर से प्लेट बनाएगे अठारा भाइबारा की और इसे बनाने के लिए हमने देशी गाय के गोबर लिया है ताजा गोबर लिया है और यह प्लेट बनाएगे हम और यह प्लेट बन जाएगी तो उसके ओपर कहीछ सारे प्याटिंग भी बनाएगे हम इसके लिए हमने एक शासा बनाया है देखिए यह शासा हमने बनाया है अटारावाई बारा का लोखन का शासा है और यह गोबर लिया है ताजा गोबर है तो यह साचा की मदद से हम अस प्लेट बनाएगे तो दोस्तो आप दिवाली का तेवार है और दिवाली का तेवार पर आप सभी को हमारे तरफ से देख सारी बताई देते हैं आपको आप सवस्त रहे सुरक सित रहे और आगे बढ़ते रहे आप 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 झाल झाल हमारे हिंदु धर्मों में और सास्त्रों में लिका है गाई के गोबर के अंदर लक्षमी जी का वास होता है और हम कहीं तरह के प्रोडक्ट बनाते हैं गोबर प्रोडक्ट बनाते हैं पंस्गव ये प्रोडक्ट बनाते हैं और ये प्लेट के अंदर हम भेंटिंग बनाएगे माता लक्समीजी का पेंटिंग मनाएगे गन्पति बापा का पेंटिंग मनाएगे गाई का पेंटिंग मनाएगे कहीं तरह की पेंटिंग मनाएगे इस प्लेट के अंदर और आपको एक हमारा निवदने कि जो भी भाई हमारे वीडियो देखते हैं और हमें सब्सक्राइब और लाइक करते हैं तो हमें बहुत बड़ा प्रोचान मिलता है प्रकास थोड़ा सा कम है क्योंकि कहीं तरह के बादल है और फिर से बारिश आने वाले है ठाइकपड़ा प्रोचपड़ा और फिर से निवदने करते हैं मिलता है याइकपड़ा झाले है और इसी सोटी प्लेट बनाएगे तो उसका भी वीडियों जलती डालेगे कि जलती जलती पालेगे तो बनाएगे तो उसका है झाल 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 देखिए दोस्तो अमने सारी प्लेट बना ली देखिए ये भी हमने बनाई है देखिए और हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरू करना और हम हमारे वीडियो को यहां खत्म करते हैं झाल झाल झाल